Hello student, welcome to our YouTube channel. तो जैसा कि हमने पिछले पार्ट में, मीन्स पिछले वीडियो में हमने कवर किया था प्रोटिस्टा, मोनेरा, इस तरह के जितने थे एनिमल किंगडम के बारे में। आज हम लोग जानेंगे प्लांटे के बारे में, यानी कि classification of kingdom plantae, जो पादप जगत का जो वर्गीकरण किया गया था उसके बारे में हम उसके आधार पे और भी बहुत सारे टॉपिक्स हैं जिनको हम पहले पढ़ चुके थे, जैसे थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, ये सब जितने थे वो सब हम लोग पढ़ चुके थे। लेकिन उसके आधार पर जो हमारे सिलेबस में है, जैसे अलगी है, तो उसके आधार पर थैलोफाइटा के आधार पर हम यहाँ पे डिस्कशन करेंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं kingdom of plantae. Plantae यानी पादप जगत का वर्गीकरण किस आधार पर किया गया। हम लोग क्या जानते हैं कि पादप जगत का जो वर्गीकरण किया गया उसके आधार पर कि पादप प्लांटी क्या है, प्लांटी का किंगडम क्या है, उनका वर्गीकरण क्या है। तो it is a kingdom of multi cellular photosynthetic organism. Multi cellular means जिनके पास बहुत सारे सेल होते थे, कोशिका होती थी, बहुत सारी कोशिका भित्ति के साथ उनके केंद्रक भी होते थे, और ऐसे बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स थे जिनके सेलुलर सेल वॉल के बने होते थे, सेलुलर सेल वॉल्स के बने होते थे। उसके बाद उनकी जो वो एक्वेटिक होते थे कि नहीं, ये इस किंगडम के जरिए, इस फर्स्ट वाले किंगडम के जरिए हम जानेंगे। तो हमारा फर्स्ट जो किंगडम था वो है थैलोफाइटा। थैलोफाइटा जैसे कि नाम से ही हम लोग जानते हैं कि थैलोफाइटा क्या है, लेकिन उससे पहले हम देखेंगे कि प्लांट्स का वर्गीकरण किस तरह से किया गया, किस आधार पर किया गया था। ठीक है, यहाँ देखते हैं। तो जैसा कि आपके स्क्रीन पे दिख रहा है प्लांट्स है। प्लांट्स का वर्गीकरण किया गया दो भागों में, जिसके पहला भाग था do not have differentiated plants body, जो प्लांट्स बॉडी का डिफ्रेंशिएट नहीं किया जा सकता था उसको एक भाग में रखा गया। दूसरा भाग जिसके बॉडी का डिफ्रेंशिएट किया गया, यानी जो जिनका पार्ट का बॉडी के हिस्से का, यानी कि जिनके शरीर के या पादप जगत जितने प्लांटी थे उनके कितने भाग थे, मीन्स वो उनका जो शरीर था वो जड़, तना, पत्ती में विभक्त हो सकता था कि नहीं। ठीक है, उसके बाद तो जो जिसके डिफ्रेंशिएटेड नहीं किया जा सकता था उसको हम लोग नाम दिए थैलोफाइटा। जिसको डिफ्रेंशिएट किया जा सकता था उसको दो भागों में फिर से हमने बांटा। क्या, किस लिए? क्योंकि जिनके पास वास्कुलर टिश्यूज थे कि नहीं, वास्कुलर टिश्यूज जिनके पास थे उनको ब्रायोफाइटा कहा गया। विदाउट वास्कुलर टिश्यूज जिनके पास थे उनको ब्रायोफाइटा कहा गया, और जिनके पास वास्कुलर टिश्यूज थे फिर उनको दो भागों में बांटा गया। उनको बांटा गया टेरिडोफाइटा में और बांटा गया प्रोड्यूस सीड्स, यानी जो सीड्स प्रोड्यूस करते थे कि नहीं। आप जानते हैं वास्कुलर टिश्यूज मीन्स क्या होता है, जिन जाइलम फ्लोएम होता है। जाइलम फ्लोएम का काम क्या होता है, संवहन तंत्र जिसको कहा जाता है। संवहन तंत्र जो हमारे आदान, यानी कि जितना न्यूट्रिशन जो प्लांट्स जो हमारे मिट्टी से एकत्रित करते हैं और जिसको संवहन करते हैं उसी को ही संवहन तंत्र कहा जाता है, वास्कुलर टिश्यूज कहा जाता है। उसमें जाइलम फ्लोएम होना जरूरी है, ठीक है। उसके बाद वास्कुलर टिश्यू जिनके पास थे उनको दो भागों में बांटा गया। क्या वो सीड्स प्रोड्यूस कर सकते थे, यानी जिनके बीज हो सकते थे, या फिर प्रोड्यूस जो सीड्स प्रोड्यूस नहीं करते, जिनके सीड्स प्रोड्यूस सीड्स जिनको बांटा गया उनको हम लोग फिनेरियोगैम्स कहते हैं। फिर उनके सीड्स जो थे क्या वो नेकेड थे और क्या वो सीड्स इनसाइड फ्रूट्स के अंदर होते थे, तो उसको हम लोग बांटे जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म में। उसके बाद एंजियोस्पर्म को हम लोग दो भागों में बांटे, सीड्स विद टू कोटी जिसको हम लोग बोलते हैं ना डाइकॉट और मोनोकॉट, तो उनको हम लोग दो भागों में बांटे, यानी कि एक बीजपत्री और दो बीजपत्री में, ठीक है। इस तरह से प्लांट्स का वर्गीकरण किया गया और वर्गीकरण के आधार पर जो सबसे पहला था वो है थैलोफाइटा। तो थैलोफाइटा में कितने तरह के आते थे प्लांट्स, उनको बारे में अभी हम लोग यहाँ पर हम लोग जानेंगे। सबसे पहले जो जिनके पास जिनका बॉडी का पार्ट्स डिफ्रेंशिएट नहीं हुआ था, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हमारे सिलेबस में है अलगी। सबसे पहले है अलगी, जिसको ये अलगी उस अलगी से बहुत डिफरेंस है, क्योंकि इस अलगी का जैसे कि हमने एनिमल किंगडम में पढ़ा था, तो उस अलगी का डिफ्रेंशिएटेड ये मल्टी सेलुलर है, यानी कि इनके पास बहुत सारे सेल वॉल है, ठीक है, मल्टी सेलुलर होते हैं और यूकैरियोटिक होते हैं, ठीक है, जिसको जो जिनका अपना ऑर्गेनेलिज होता है, जिसका यूकैरियोटिक सेल में क्या होता है कि वेल डिफाइंड न्यूक्लियस, जिनके पास खुद का अपना केंद्रक होता है प्रेजेंट, और मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेलिज प्रेजेंट होगा, ठीक है। तो ये यूकैरियोटिक होंगे थैलोफाइटा में, ठीक है। सबसे पहले आता है थैलोफाइटा, जिसके नाम से हम लोग क्या जानते हैं, जिनको अनडिफ्रेंशिएटेड किया जा सके, यानी कि जिनके पार्ट्स को नहीं बांटा जा सकता है, ठीक है। तो it is a division of plantae in which the plants do not have a well differentiated body design, जिनके पास खुद का अपना बॉडी डिजाइन मीन्स उनके जड़ तना पत्तियों में विभक्त नहीं होगा, तो उसको हम लोग थैलोफाइटा के नाम से जाना गया, ठीक है। इनका जो कैरेक्टरिस्टिक्स था, विशेषताएं क्या थी कि जिनका बॉडी सिंपल बॉडी, यानी इनका जो सिंपल बॉडी डिजाइन होगा सिंपल होगा, जिसको थैलस कहा जाता है, थैलस, ठीक है। थैलस का मतलब ही होता है अनडिफ्रेंशिएटेड, ठीक है। इनका जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होगा वो कैसा होगा, ये यूनिसेलुलर होगा और नॉन जैकेटेड होगा, ठीक है, इसमें कोई जैकेट नहीं लगा होगा। उसका जो एम्ब्रियो स्टेज होगा वो एब्सेंट रहेगा, वस्कुलर सिस्टम जो होगा वो भी एब्सेंट रहेगा, ठीक है। तो Thallophyta has a single sub division of algae. Algae का सिंगल सब डिवीजन अलगी के बारे में हम लोग क्या जानेंगे। अलगी क्या है, they are थैलोफाइटस। आपकी बुक में पूरी तरह से लिखा हुआ है, इसलिए मैं यहाँ पर नहीं लिख रही हूँ, यदि आप चाहते तो मैं यहाँ लिख देती हूँ कुछ कुछ। पहले अलगी, ठीक है, इसका जो कैरेक्टर है वो ये है कि ये है थैलोफाइटा है। थैलोफाइटा आप जिसका बॉडी अनडिफरेंशिएटेड होता है, which are capable of manufacturing their own food through photosynthesis। ये फोटोसिंथेसिस जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा ये अपने खाना खुद बनाते हैं, ठीक है, अपना भोजन खुद बनाते हैं। अलगी क्या होते हैं? मोस्टली एक्वेटिक होते हैं, ये मोस्टली एक्वेटिक होते हैं। Only a few occurs in mostly terrestrial habitats. कुछ ऐसे होते हैं जो अलग तरह के आवास में रहना पसंद करते हैं। इनका जो प्लांट बॉडी होता है ये सिंपल होता है और little differentiation of body design, ठीक है। मैं आपको डायग्राम दिखाती हूँ जिसके जरिए आप अच्छे से समझ पाएंगे। आप इस तरह के डायग्राम अपने बुक में देखे होंगे। देखिए जहां पर यहाँ पर ये दिख रहा है। अच्छा बताइए कि यहाँ जो यूलोथ्रिक्स है और ये है अल्वा है, स्पाइरोगायरा है, कारा है, इनका क्या बॉडी आपको दिखाई दे रहा है कि इनमें कोई रूट है या फिर इनका जो बॉडी डिफ्रेंशिएट है जड़ तना भागों में, ऐसा कुछ डिफ्रेंशिएट नहीं है। तो ये जो बॉडी था ये अनडिफ्रेंशिएटेड था, ठीक है। It contains cellulose. कुछ इनके बहुत सारे पिगमेंट्स होते थे, पिगमेंट्स ग्रीन भी हो सकते हैं, येलो भी हो सकते हैं। ये अपने पिगमेंट्स के जरिए अपना खाना खुद बनाते थे, ठीक है। इनके जो सेल वॉल थे it contains cellulose, इनके सेल वॉल में सेलुलोज कंटेंट्स होते थे। और it is generally starch और सम रिलेटेड केमिकल्स। इनके जो ये या तो इनका जो भोजन था वो हम ले भी सकते हैं और या तो ये जहरीले भी हो सकते हैं, ठीक है, जिनको टॉक्सिक बोला जाता है, ये हम नहीं भी ले सकते हैं, ठीक है। इस तरह से इनके जो कलर का डिवीजन किया गया वो तीन भागों में था, ग्रीन, रेड, ब्राउन, इस तरह से, ठीक है। तो हमारे पास जो जो एग्जाम्पल्स है हम उसके जरिए कायरा है, स्पाइरोगायरा है, अल्वा है और ये अलगी में आते हैं, ठीक है। उसके बाद हम लोग आते हैं, यदि आपसे कोई पूछे कि अलगी और फंगस में क्या डिफ्रेंशिएट होता है, क्या उसका अंतर क्या हम लोग निकालेंगे, तो इसका फोटोसिंथेसिस पिगमेंट होता है वो प्रेजेंट होता है अलगी में, ठीक है, और जो फंगी में होता है वो एब्सेंट रहता है। ये ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन करते हैं। ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन में स्वपोषी हैं, ये अपना भोजन खुद बनाते हैं, ठीक है। और जो फंगी होते हैं वो हेटेरोट्रॉपिक होते हैं, ये अपना भोजन खुद से नहीं बनाते हैं। Most of algae are aquatic, बहुत सारे जो अलगे होते हैं वो एक्वेटिक होते हैं, पानी में रहते हैं। और ये फंगस जो फंगी जो होते हैं वो टेरेस्ट्रियल होते हैं। इनका जो सेल वॉल बना होता है वो सेलुलोज का बना होता है, ठीक है। और जो फंगी का बना होता है वो इसको हम लोग बोलते हैं चिटिन, उस तरह के मेट का बना होता है ये। Algae contains starch as a stored food material, ये स्टार्च फूड मटेरियल के रूप में स्टोर करते हैं, जबकि fungi contain glycogen and oil as a stored food material. तो इस तरह से आप डिफरेंस तैयार कर सकते हैं, मैंने यहाँ बोल दिया है, आप कहेंगे तो मैं आप लोगों के लिए लिख के भी यहाँ पे रख सकती हूँ, ठीक है। उसके बाद हम लोग आते हैं तो हम लोग आते हैं ब्रायोफाइटा। ब्रायोफाइटा का जिस तरह से नाम से ही पता चलता है कि ब्रायोन मीन्स होता है मॉस और फाइटर मीन्स होता है प्लांट, ठीक है। तो ब्रायोफाइटा यानी कि मॉस और प्लांट्स में इसको डिवाइड किया गया। इसका जो बॉडी था, ब्रायोफाइटा मीन्स होता है क्या कि आज division of non vascular plants. Non vascular plants means क्या, इनका जो संवहन तंत्र था वो एब्सेंट था, यानी जाइलम फ्लोएम जो था वो एब्सेंट था। Having an embryo stage in their life cycle, जिनका स्टेज जो एम्ब्रायो स्टेज था वो अपने लाइफ साइकिल में पूरा करते हैं इस तरह से, ठीक है। तो body is differentiated into stem और लीव्स लाइक स्ट्रक्चर। ये स्टीम और लीव्स लाइक स्ट्रक्चर में इनका बॉडी डिफ्रेंशिएट होता था। जो रूट लाइक स्ट्रक्चर था जिनको राइजोट्स भी कहा जाता है, ठीक है, ये राइजोट्स अभी दिखाऊंगी आप लोगों को, आर प्रेजेंट्स। और ये ऑटोट्रॉपिक ऑर्गेनिजम्स होते थे। ये ऑटोट्रॉपिक ऑर्गेनिजम्स होते थे मीन्स अपना भोजन ये स्वयं से बना सकते थे, ठीक है। तो इसके बारे में कहा गया है क्या कि क्लोरोफिल युक्त, इनका अपना क्लोरोफिल युक्त थैलस जो होता था, thallus means root like structure इस तरह से बना होता था, स्टीम और लीव्स लाइक स्ट्रक्चर में डिवाइड होता था। पत्तेदार जड़ विहीन पत्तेदार पादप शरीर स्वतंत्र गेमिटोफाइट, गेमिटोफाइट पौधा होता है, गेमिटोफाइट पौधा होता था जिसका संवहन ऊतक तंत्र जैसा मैंने अभी बताया वास्कुलर टिश्यू जाइलम और फ्लोएम एब्सेंट होता था। किंतु ये जो पाए जाते थे ये एम्फीबियंस थे। एम्फीबियंस मीन्स क्या होता था, एम्फीबियंस जैसे हम जानते हैं कि या तो ये मोस्टली मोस्ट प्लेस में रहेंगे, मोस्ट प्लेस मीन्स या तो थोड़े पानी में रहेंगे जहां पर ये खुद से जब संवहन तंत्र एब्सेंट रहेगा, ठीक है, तो वहां पर ये कैसे अपना पानी लेंगे, न्यूट्रिशन लेंगे, किस तरह से लेंगे, तो वो क्या करेंगे, ऐसे जगह पे रहेंगे जहां पर इनको डायरेक्ट मिल सके, उनके रूट से, रूट लाइक स्ट्रक्चर से जो भी है वो वहां से वो अपने चीजों को प्राप्त कर सके, ठीक है। यानी कि वो जो न्यूट्रिशन था, पोषक तत्व था, वो खींचा जा सके, तो इसलिए ये एम्फीबियंस होते थे। या तो ये थोड़े मोस्ट प्लेस में रहेंगे या तो पानी में रहेंगे, ठीक है। उसके बाद है क्या कि इसमें जो फ्लैजिला कहा गया है, दो फ्लैजिला युक्त एंथ्रोजॉइंट्स यानी कि नर गैमेट और मादा जनन अंग जो द्वारा अंडा ओवम के द्वारा निर्माण होता था। इसको सैप्रोफाइट में क्लोरोफिल का अभाव होता था, ये गैमेटोफाइट पर निर्भर करता है, ठीक है। और कुछ जो ब्रायोफाइट्स का जो शरीर था, जैसे बताया आप लोग, पैर या फूट या सीटा या कैप्सूल, तीन भागों में विभक्त रहता था। कैप्सूल्स में स्पोर्स होते थे, ठीक है। तो जो स्पोर्स होते थे इसको स्पोर्स इनके पत्तियों में होते थे, जिनको कहा गया है यहाँ पर जैसे स्पोर्स लाइक स्ट्रक्चर दिखेंगे पत्तियों में ना, इस तरह से जो पत्तियां होंगी तो इनमें छोटे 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 इस तरह से दिखेंगे, जो हमें नहीं दिखेंगे, लेकिन इसको स्पोर्स कहा गया है। स्पोर्स का निर्माण स्पोर्स मातृ सेल यानी स्पोर मदर सेल के म्यूटिक विभाजन के फलस्वरूप होता था, ठीक है। ये हमें दिखाई नहीं देंगे, पर ये जब हाईली माइक्रोस्कोप से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा इनके पत्ते में। जैसे कि इस तरह से कुछ रचना है इनकी, जैसे इस बुक में मैं दिखा रही हूँ आप लोगों को, देखिए इस तरह से कुछ रचना है। यहाँ पर दिख रहा है पत्ते लाइक, यहाँ ये जो भाग जो दिख रहा है ये इस तरह से, ये राइजोट्स लाइक, इसको राइजोट्स कहा जाता है। ये राइजोट्स मीन्स जड़ जैसा बना हुआ है, ठीक है, जड़ जैसा बना हुआ है, ठीक है। इसका जो जैसे फर्स्ट एग्जाम्पल है रीशिया है, ये थैलस होते हैं। थैलस मीन्स क्या, इनका जो शरीर डिफ्रेंशिएटेड नहीं दिख रहा है। उसके बाद मर्शीनिया है, ये है मर्शीनिया, हाँ, और ये है आपका फिनेरिया जिसको मॉस भी कहा जाता है, ठीक है। तो इसका राइजोट्स, इसको राइजोट्स बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद इसको सीटा बोलते हैं क्योंकि ये रूट लाइक स्ट्रक्चर, ये sorry root like structure this is, और ये स्टीम लाइक स्ट्रक्चर है। ये जैसे लग रहा है कि आपको फूल के जैसा लग रहा है, पर इस तरह से ये बना हुआ है, पर ये पूरी तरह से डिफ्रेंशिएट नहीं है, ठीक है। उस तरह से ये पहले जो आए ये हमारे पास वो पूरी तरह से डिफ्रेंशिएटेड नहीं हुए थे, ठीक है। तो इसको हम लोग ब्रायोफाइटा का नाम दिए। तो इस तरह से ब्रायोफाइटा हो गया। उसके बाद हम लोग आते हैं क्या, उसके बाद हम लोग आते हैं टेरिडोफाइटा पर। टेरिडोफाइटा जिसका अर्थ होता है, टेरिस मीन्स होता है फर्न और फाइटर मीन्स होता है प्लांट, ठीक है। तो टेरिडोफाइटा था, जैसे कि हमने प्लांट किंगडम का जब हमने डिवीजन किया था तो हमने क्या पाया था कि वो सीडलेस होते थे। तो सीडलेस को एक जगह यानी उनके बीज नहीं होते थे उनके भीतर, उनको एक डिवीजन में रखा गया और जिनको जो सीड्स प्रोड्यूस कर सकते थे उनको एक डिवीजन में रखा गया। पर इनमें अब जैसे कि वहां पर जाइलम फ्लोएम जो संवहन तंत्र था जो अब्सेंट था ब्रायोफाइटा में और थैलोफाइटा में, यहाँ पर वो प्रेजेंट होने लगा, ठीक है। इस तरह से डिवीजन होता गया। तो जैसे डिवीजन के आधार पे मैंने आपको दिखाया अभी, तो जो थर्ड डिवीजन था टेरिडोफाइटा, ये टेरिडोफाइटा क्या था, मुख्य पौधा डिप्लॉयड होते थे और सेप्रोफाइट होता था। इसमें जड़ के समय राइजोट्स होते थे और स्टीम्स और पत्तियां तीन भाग में होते थे, ठीक है। अब इनका जड़ भी बनने लगा और इनकी पत्तियां भी होने लगी और तना भी दिखने लगा। इसमें सुविकसित यानी कि जो जाइलम और फ्लोएम था, संवहन तंत्र जिनको कहा जाता है, वो भी दिखने लगा, ठीक है। जो गैमेटोफाइटा और एस्पोरोफाइटा था, एस्पोरोफाइटा, ये दोनों क्या थे, क्लोरोफिल युक्त होते हैं। अभी मैं आपको एक एग्जांपल दिखाऊंगी जिसके जरिए आप अच्छे से और समझ जाएंगे। पत्तियों में जो था वो स्प्रोंजिया पाया जाता था। स्प्रोंजिया मीन्स इस पे स्पोर पाए जाते थे। और जो गैमेटो
में दिख रहा है, देखिए यहाँ पर इस तरह से कुछ स्ट्रक्चर होते थे, ठीक है। यहाँ पर ये दिख रहा है, ये फर्न का है, फर्न का एग्जाम्पल, और ये है मर्सिलिया। मर्सिलिया इस तरह से है, ये रूट लाइक स्ट्रक्चर जिसको राइजोट्स कहा गया, ये स्टीम लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है। और जो ये था एस्पोरोकार्प जो यहाँ पर, और ये लीफ लाइक स्ट्रक्चर भी दिख रहा है, ठीक है। तो इस तरह से ये टू टेरेटोफाइटस जो यहाँ पर है, इनका जो प्लांट्स था, इनका प्लांट बॉडी था वो स्पोरोफाइटे थे और डिफ्रेंशिएटेड इनटू स्टीम्स, लीव्स और रूट्स में ये डिफ्रेंशिएट होते थे, ठीक है। इनके जो सेक्स ऑर्गन थे वो क्या थे, मल्टी सेलुलर थे और जैकेटेड थे लाइक those of bryophyte. Bryophyte के तरह ही ये जैकेटेड थे। इनका जो मेल जिनको कहा गया जननांग जो एंथ्रॉइड्स के बने होते थे, जिनको एंथेरिडिया भी कहा जाता है और फीमेल को आर्केगोनिया भी कहा जाता है। For swimming of male gametes up to, ये क्या होते थे कि जब इनका जो ये डिवीजन करते थे, अपना रिप्रोडक्शन करते थे, तो ये क्या होता था कि जिस तरह से ये रहते थे वो अपने जो इनका जो इस तरह से जो था यहाँ पर, जैसे मेल जो गैमेट था, मेल जो था उसको गैमेट को मिलने के लिए एक लेयर पानी का होना चाहिए ताकि ये फीमेल गैमेट के पास जा सके, ठीक है। तो ये ऐसे ये यहाँ पर ये तैर के जाते थे, यहाँ पर ये तैर के जाके फिर वहां पर ये मिल के और निर्माण करते थे, जिसको हम लोग कहते हैं नए एस्पेरोफाइट का निर्माण करते थे, ठीक है। इनमें वस्कुलर टिश्यूज होता था, जाइलम और फ्लोएम होता था, ताकि ये अपना भोजन भी बना सके और पानी का और न्यूट्रिशन जो था उसको भी ये प्राप्त कर सके, ठीक है। इसका एग्जाम्पल्स हम ले सकते हैं मर्सीलिया, ये वाटर फर्न होता है। उसके बाद आप ले सकते हैं फर्न, इस तरह से हम लोग इसका एग्जाम्पल ले सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हम लोग आते हैं जिम्नोस्पर्म पे। जिम्नोस्पर्म क्या था, इनका जो शरीर था वो काष्ठीय होता था। काष्ठीय मीन्स काठ का बना, लकड़ी का बना होता, स्वतंत्र एवं सदाबहार होता था, स्वतंत्र एवं सदाबहार। पौधों का शरीर जो जड़, तना, पत्ता में विभक्त होता था, यानी ये डिफ्रेंशिएट होने लगे, अच्छे से डिफ्रेंशिएट होने लगे। अब इनमें राइजोइड्स नहीं पाए जाते थे, ठीक है। इनकी मूसला जड़ें यानी टैप रूट्स पाई जाती थी और जो संवहन बंडल खुला एवं एंडमार्क जाइलम जिनको के साथ कैलेट्रल भी होता था, ठीक है। तो जो जाइलम जो था वो कैलेट्रल भी होता था जाइलम। उसके बाद इनमें ट्रैकिया नहीं पाया जाता था और जबकि चलानी कोशिकाओं का बना फ्लोएम होता था। ये दो तरह के हैं, इसको भी आप देख लीजिएगा, लेकिन सह कोशिकाएं नहीं होती थी। तो जो पत्तियां होती थी वो यूरिरॉल्फ पत्र एवं बड़ी फ्लोएज के पत्तियां पाई जाती थी। ये है हमारा जिम्नोस्पर्म का कैरेक्टर है, ठीक है।
तो इस तरह से आज हम लोग यहाँ पर जिम्नोस्पर्म तक रहने देते हैं। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे जिम्नोस्पर्म और उसके साथ और भी है मोनोकॉट और डाइकॉट के साथ और भी बहुत सारे टॉपिक के साथ। आप इस तरह से देखते रहिए, पूरे वीडियो को देखेंगे तभी आपको अच्छे समझ में आएगा। और कुछ भी दिक्कत होने से आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। Thank you, keep watching, bye bye.